दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सर्व शिक्षा अभियान के अंडर में वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर सिविल इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका सर्व शिक्षा अभियान की तरफ से एक नवंबर को निकाला गया है। अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपकी किस पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी, टोटल नंबर ऑफ पोस्टें यहाँ पर आपकी क्या रहने वाली हैं, क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपसे क्या मांगी गई है, कितना आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, सैलरी यहाँ पर आपको क्या मिलेगी और कैसे आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपकी नेम ऑफ पोस्ट के बारे में। तो पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है सिविल वर्क कोऑर्डिनेटर के लिए। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है सिविल इंजीनियरिंग में किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और इसके साथ ही आपके पास मिनिमम एक साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए बिल्डिंग वर्क का। बात करें आपके पे लेवल के बारे में तो सैलरी यहाँ पर आपको छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है। वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी अम्पाती रहेगी। यहाँ पर एलिजिबल इंडियन सिटीजन से एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं। जो बेसिकली यहाँ पर आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहेगी। इनिशियली अपॉइंटमेंट यहाँ पर आपकी छः महीने के लिए रहने वाली है। बाकी से आपकी परफॉर्मेंस और रिक्वायरमेंट के हिसाब से आगे एक्सटेंड किया जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑफलाइन रखा गया है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है इनकी ऑफिशियल साइट पर, वहाँ से आपको स्टैंडर्ड एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेना है और उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और आपको भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। ये सभी डॉक्यूमेंट आपके तेरह नवंबर तक इनके ऑफिशियल एड्रेस पर पहुंच जाने चाहिए। इसके साथ ही यहाँ पर आप लोगों को एनवेलप में लिख देना है कि आप यहाँ पर किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। जैसी भी जानकारी आप लोग यहाँ पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म में प्रोवाइड करेंगे उसके हिसाब से ही शॉर्टलिस्ट करके यहाँ पर आप लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।